Hello students, welcome back to Mera Apna School. अस्सलाम वालेकुम एंड how are you. आप लोग सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? तो चलिए एग्जैक्टली आप लोगों को आइडिया है कि जो चैप्टर हम शुरू कर चुके थे उस चैप्टर का नाम था propagation and reflection of light. हम लाइट की रिफ्लेक्शन और लाइट के ट्रैवल यानी जो प्रोपेगेशन करने का अमल है उससे रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं वो हम इस चैप्टर में थ्रू आउट कंप्लीट करेंगे। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एग्जैक्टली हमने शुरू किया था मिरर और उसकी टाइप्स को लेकर स्टडी किया था। लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को मिरर की डेफिनेशन बताई, प्लेन मिरर के बारे में हमने पढ़ा और प्लेन मिरर की जो करेक्टरिस्टिक्स, जो खसूसियात हैं, जो उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं और जो टेक्निक्स यूज़ कर रहे होते हैं हम किस तरह से एक ट्रांसपेरेंट ग्लास शीट को हम प्लेन मिरर के अंदर कन्वर्ट करते हैं और फिर उसका इस्तेमाल हम कैसे करते हैं, वो सारी बातें हमने लास्ट टाइम की थी। और जो सेकंड टाइप थी मिरर की, जिसे हम Spherical Mirror का नाम देते हैं, Spherical Mirror क्योंकि एग्जैक्टली उस आ, उस वीडियो उस टाइम फ्रेम के अंदर कंप्लीट नहीं की जा सकती थी, इसलिए मुझे लगा कि यार ये काफ़ी डिटेल टॉपिक है, इसको एग्जैक्टली हम अलग से करें। So this is the right time to discuss about Spherical Mirror. तो आज का हमारा टॉपिक होगा Spherical Mirror. So what do you think Spherical Mirror क्या होता है? उससे पहले थोड़ा सा मैं आप लोगों को ये बताता चलूँ कि यार एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ले लेते हैं। आप लोगों में से तकरीबन सभी स्टूडेंट के घरों में एग्जैक्टली कहीं ना कहीं टू व्हीलर या थ्री व्हीलर या फोर व्हीलर कार तो होगी, तो कहीं ना कहीं किसी हद तक किसी एक स्टूडेंट ने या कई और स्टूडेंट्स ने ड्राइव भी की होगी, उसे चलाते भी होंगे। तो आप लोगों को आइडिया होगा जब आप लोग बाहर ट्रैफिक पर निकलते हैं, बाहर रोड पर निकलते हैं, तो आ, हमें पता है कि यार जो हमारे पास रियल व्यू मिरर होता है या साइड व्यू मिरर होता है, फोर व्हीलर कार में लगा हुआ होता है, उसका इस्तेमाल हम क्यों करते हैं, हम उसका इस्तेमाल क्यों कर रहे होते हैं? What do you think? हमें एग्जैक्टली हमें आइडिया होता है रोड पर जब हम मौजूद होते हैं तो अगर हमने कहीं पर हम लेफ्ट या राइट पर टर्न ले रहे होते हैं या हम अपने जो रियल व्यू मिरर जो कि फ्रंट पर मौजूद होता है उससे हम बैक पे मौजूद जितनी ट्रैफिक होती है उसे हम देख पाते हैं, उस मिरर के थ्रू ही हम देख रहे होते हैं। तो वहाँ पर प्लेन मिरर का इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि कौन से मिरर का इस्तेमाल होता है? Spherical Mirror का इस्तेमाल होता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये कि आप लोगों को पता है कि प्लेन मिरर की ज़रा करेक्टरिस्टिक्स को मैं ज़रा रिकैप कर लेते हैं, थोड़ा रिव्यू कर लेते हैं। हमने पढ़ा था कि प्लेन मिरर एक ऐसा मिरर होता है जो आ, दे, आ, जिस किसी भी ऑब्जेक्ट को जब हम यूज़ कर रहे होते हैं ताकि उस उसका इमेज हम जो है वो प्लेन मिरर के थ्रू देख सकें, तो उसका साइज सेम रहता है। इमेज का साइज हमेशा प्लेन मिरर इक्वली दिखाता है, ठीक है। दूसरा एग्जैक्टली हमें पता है कि यार जो भी ऑब्जेक्ट का साइज होगा उतने ही साइज पे आपको इमेज दिखता है प्लेन मिरर का अगर आप यूज करें।
लेकिन Spherical Mirror में आप कहीं पर भी जो साइड व्यू मिरर या रियल व्यू मिरर है उसमें अगर आपने प्लेन मिरर का इस्तेमाल कर लिया तो जो आप फोर व्हीलर कार चलाते वक्त पीछे अगर प्लेन मिरर का यूज़ करते हुए अगर आप किसी कार को देखेंगे तो जितना कार का साइज़ होगा वो उस छोटे से स्पेरिकल, आपको पता है ना साइड व्यू मिरर का साइज़ क्या होता है, बहुत छोटा, ठीक है, बहुत बड़ा भी नहीं होता, आप बहुत आ, मतलब नॉर्मल साइज़ का होता है, ठीक है। अब उस साइज़ के अंदर अगर आप प्लेन मिरर का यूज़ करते हो उस मिरर में, ठीक है, तो वहाँ होगा क्या कि जो भी पीछे से आने वाला ट्रैफिक है जिस पर आप नज़र दोहराकर आप लेफ्ट या राइट टर्न लेना चाहते हैं ताकि आप स्मूथली ड्राइव कर सकें विदाउट एनी एक्सीडेंटली केसेस, किसी भी हादसा से बचने के लिए, तो आपने देखा होगा जितना साइज़ का अगर ऑब्जेक्ट पीछे आपको, अगर आपकी कार के पीछे कोई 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 ट्रक है या कोई हाई व्हीकल है तो एग्जैक्टली वो हाई व्हीकल पूरे प्लेन मिरर के अंदर दिखाई नहीं दे सकता। जो हेडलाइट होगी ना उसकी, सिर्फ वही दिखाई दे पाएगी आपको, क्योंकि एग्जैक्टली प्लेन मिरर का आपने जो प्लेन मिरर यूज कर रहे हो वो बहुत छोटे साइज का है और ये जितना ऑब्जेक्ट का साइज होगा उतना ही इमेज दिखाएगा। अब यहाँ पर हम प्लेन मिरर के बजाय कौन सा मिरर इस्तेमाल कर रहे होते हैं, Spherical Mirror इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो Spherical Mirror की क्या खसूसियात होती है? Spherical Mirror बेसिकली चाहे ऑब्जेक्ट किसी भी साइज का हो, आपकी फोर व्हीलर कार के पीछे जो भी ट्रैफिक होगा उसका कंप्लीट इमेज आपको दिखाएगा, ठीक है। आपको ये भी बता रहा होगा आपकी कार के पीछे कौन सी कार है और शायद उससे इसके साथ कौन सी कार है, और पूरे रोड का पूरा व्यू, पूरा वो पूरा एरिया कवर करके आपको दिखा रहा होगा। यानी Spherical Mirror के अंदर ये खसूसियात होती है कि वो कंप्लीट इमेज दिखा पाता है जितना इमेज आपके पीछे होता है, ठीक है, क्योंकि वो उसका अपरेचर, उसका जो व्यूइंग पोर्शन, जो व्यूइंग पोर्शन होता है जिस या रिफ्लेक्टिंग पोर्शन होता है वो किसी हद तक थोड़ा सा अपरेचर होता है, थोड़ा सा उठा हुआ होता है। आप गौर करें प्लेन मिरर पर अगर आप रब करेंगे अपने हाथ को या Spherical Mirror पर अगर आप हाथ लगाएंगे तो आपको अंदाजा होगा प्लेन मींस प्लेन होता है, बिल्कुल एकदम सीधा, जो हम घरों में इस्तेमाल कर रहे होते हैं मिरर, ठीक है, तो आ, हम उसका यूज़ नहीं करते, ठीक है। रियल व्यू मिरर जो हम गाड़ी या फोर व्हील कार के अंदर इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो आ, जो है हम कौन सा मिरर इस्तेमाल करते हैं, Spherical Mirror इस्तेमाल करते हैं। उसकी वजह ये कि उसका जो रिफ्लेक्टिंग पोर्शन होता है वो वो थोड़ा सा थोड़ा सा उठा हुआ होता है, जिस पर जिसकी वजह से जिसकी वजह से कंप्लीट इमेज या कंप्लीट पीछे ट्रैफिक या रोड का पूरा एरिया आप वो कवर कर पा रहा होता है। आप इजीली साइड व्यू का यूज़ करते हुए इजीली आप खुद को बचाते हुए किसी हादसा का शिकार हुए बगैर आप इजीली टर्न कर पाते हैं लेफ्ट या राइट, या आपको जो भी सिचुएशन हो आप इजीली फेस कर पाते हैं, क्योंकि वहाँ पर हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम किसी प्लेन मिरर को यूज़ करें और उससे हम सिर्फ बैक पे मौजूद जो भी कार होगी उसका हेडलाइट देखें और फिर गैस करें कि यार ये ट्रैफिक हो, ये ट्रक है या फिर ये कार है या फिर ये साइकिल है, तो उस अंदाजे के हिसाब से हम कार चलाएं। नहीं, एग्जैक्टली हमें एक Spherical Mirror का ही हम यूज़ करते हैं। कंपनीज मैन्युफैक्चर्ड ही इसी बुनियाद पर करती हैं ताकि जो है आप किसी हादसा का शिकार ना हो और मोर एफिशिएंटली आप कार को ईजिली ड्राइव कर सकें, ठीक है, और उसकी फंक्शनैलिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो। That's why spherical mirror use किया जाता है। ये तो हमने प्रैक्टिकल एक एग्जाम्पल ले ली और उस पर हमने बात कर ली। अब अगर हम Spherical Mirror की बनावट पे जाएं कि उसको कैसे बनाया जाता है, वो होता किस शेप का है और उसकी अपनी क्या टाइप्स होती है, उसके जो जितने छोटे छोटे से पार्ट्स हैं जिनको पढ़ना ज़रूरी है वो भी एग्जैक्टली हम आज ही के इस लेक्चर के अंदर कंप्लीट करेंगे। चलिए पहले शुरू करते हैं, हम डेफिनेशन पर आते हैं। The reflecting surface of a spherical mirror, ठीक है, जो भी Spherical Mirror होगा उसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो किसी हद तक आपको कर्व दिखेगा, ठीक है। जब ये समझ लेते हैं कि हमारे पास ये एक Spherical Mirror है, ठीक है, आपके सामने मौजूद एक Spherical Mirror की डायग्राम बनी हुई है, इस पर अगर ज़रा गौर करें तो ये इनवर्ड यानी इंटरनली भी थोड़ा सा आपको कर्व दिख रहा है और जो है आउटवर्ड साइड भी इसकी जो है वो कर्व है, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा सेकंड जो अहम बात है, Spherical Mirror को हम इस वे में भी डिफाइन कर सकते हैं कि spherical mirror is that mirror, spherical mirror एक ऐसा मिरर होता है whose reflecting surface is a part of hollow glass. एक ग्लास है जिसको आप ऊपर से देख रहे हो, ठीक है, उसके जो आ, सेंटर का जो पार्ट है वो एक होलो है, यानी वो बिल्कुल खाली है, ठीक है, उस पर कोई मटेरियल नहीं होता। साइडों से वो इस तरह से जो है ना किसी हद तक उस, उसकी विड्थ होती है, ठीक है। आप ये कह सकते हो एक ट्रांसपेरेंट ग्लास जो होता है वो किसी हद तक विड्थ में होता है, पर सेंटर पार्ट उसका होलो होता है, यानी उसमें कोई मटेरियल नहीं हो, नहीं होता, ठीक है। अच्छा, अब हम करते क्या है, हम इस Spherical Mirror को बीच से काट देते हैं इस तरह। देखिए, अगर इस Spherical Mirror को मैं ऐसे ऐसे जो है वो बिल्कुल इसके दरमियान एक पोर्शन बना दूं, ठीक है, तो ये दो हिस्सों में टूट जाएगा। अगर मैं ये वाला ये साइड या ये पार्ट दिखाऊं Spherical Mirror का, तो उसे मैं कुछ इस तरह से बना सकता हूं, ठीक है। इस पार्ट को हम थोड़ा सा ऐसे करके दिखा सकते हैं, और ये पार्ट जो आपका होगा इसे आप जो है वो कैसे दिखा सकते हो, इस पार्ट को आप ऐसे दिखा सकते हो, ठीक है। डायग्राम थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है एग्जैक्टली, क्योंकि लेकिन हमें समझना है इस बात को कि अगर हम इस Spherical Mirror को दो हिस्सों में काट दें, ठीक है, तो होगा ये कि जो ये वाली साइड होगी वो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगी और जो ये साइड होगी वो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगी। अब ये दो टाइप्स होती हैं आपके पास Spherical Mirror की, ठीक है। हम बेसिकली अब Spherical Mirror की टाइप्स पे जा रहे हैं। तो जो आपका ये वाला पार्ट, अगर हम इस वाली साइड के मिरर की बात करें तो इसमें जो इनर साइड होता है, ठीक है, ये पॉलिश्ड होता है, ठीक है, ये आपके पास क्या होगा, पॉलिश्ड होगा। और याद रखिएगा, ऐसा मिरर या ऐसा पार्ट Spherical Mirror का जिसकी इनर साइड पॉलिश्ड हो, जिसकी इनर साइड पॉलिश्ड हो, वो हमेशा से किस टाइप का या कौन सी टाइप होती है मिरर की, वो ये Spherical Mirror की कौन सी टाइप में से है, ये कॉन्वेक्स मिरर कहलाता है, कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, ये कॉन्वेक्स मिरर होगा। और यहां पर गौर करें, यहां पर गौर करें, इसकी जो है वो आउटर साइड पॉलिश्ड होती है, ठीक है। अब आउटर साइड अगर पॉलिश्ड होगी ठीक है। तो अब ये जो, आ, इस, ये जो आपके पास जो शेप आपको दिख रहा है Spherical Mirror का, ये साइड का जो शेप है ये कहलाता है कॉन, कॉन्केव मिरर, ठीक है। ये क्या होगा? कॉन्केव मिरर कहलाएगा, कॉन्केव मिरर, ठीक है। अच्छा, अब आप ये देखें कि, अ, जो अगर हम एक रेफरेंस लाइन बना देते हैं जिसे हम प्रिंसिपल एक्सिस का नाम देते हैं, ठीक है, ये आपके पास एक रेफरेंस लाइन, अ, बन रही है, ठीक है। अच्छा, अब ये मिरर के बिल्कुल सेंटर पर होगी, बिल्कुल एग्जैक्ट, एग्जैक्टली Spherical Mirror के सेंटर से होते हुए उसके सेंटर से पास होती हुई जाएगी, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं यहाँ पर ताकि एक्यूरेटली सेंटर पर आ सके ये लाइन, ठीक है। इस लाइन को हम प्रिंसिपल एक्सिस का नाम देते हैं। इसका क्या नाम होगा बेटा? इसे हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस। अच्छा, Spherical Mirror का जो अपना सेंटर होता है उसे हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं और ये कहलाता है सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या कहलाएगा? सेंटर, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है, centre of curvature, centre of curvature, ठीक है। अच्छा, अब जरा समझिएगा, जैसे आपने इस Spherical Mirror का सेंटर दिखा दिया, सेंटर ऑफ कर्वेचर, अब क्योंकि हमने ये साइड निकाल के इस तरफ दिखा दिए तो वो सेंटर जो यहां पर है एग्जैक्टली वो यहां कहीं पर आएगा, यहां कहीं पर आएगा, ठीक है। ये आपका वो सी ही है, यानी ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर ही है, ठीक है। इसको आप कंप्लीट कर लो तो ये आपका पूरा Spherical Mirror ऐसे बन जाएगा। अच्छा, अब इसके अलावा अब अगर आप गौर करें कॉन्वेक्स या कॉन्केव मिरर का भी अपना एक सेंटर है, ठीक है। उस सेंटर को हम प्रिंसिपल, इस सेंटर को हम क्या कहते हैं, हम, अ, पोल का नाम देते हैं, ठीक है। ये पी से रिप्रेजेंट होता है पोल, ठीक है, या आप इसको प्रिंसिपल बस पोल का नाम दे दो और इससे समझ लो कि पी का मतलब क्या होगा, पोल होगा, राइट, ठीक है। अच्छा, अब सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के दरमियान का जो सेंटर होगा वो कहलाएगा फोकस, ठीक है, जिसे आप प्रिंसिपल, प्रिंसिपल फोकस भी कह सकते हो। सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर पोल के दरमियान का जो डिस्टेंस है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर पोल तक का डिस्टेंस, ठीक है, ये कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, और इसे हम कहते हैं, ये कहलाता है रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है, ये होगा आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है। इसके अलावा फोकस से लेकर पोल तक का जो डिस्टेंस होगा वो स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं और इसे हम कहते हैं फोकल लेंथ, ठीक है, फोकल लेंथ, ये वो लेंथ होती है जो फोकस से पोल तक के डिस्टेंस की लेंथ होती है, ठीक है। इस लेंथ यानी वो डिस्टेंस होता है जो फोकस और पोल के दरमियान का हो। रेडियस वो डिस्टेंस होगा जो फ्रॉम the centre यानी स्फेरिकल सेंटर से लेकर लेंस के कॉन्वेक्स सॉरी मिरर के कॉन्वेक्स या कॉन्केव मिरर तक के पोल तक का डिस्टेंस, ठीक है, जिसे हम कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ये लाइन जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस और पोल से पास हो रही है, इसे प्रिंसिपल एक्सिस का नाम दिया जाता है, ठीक है। अच्छा, ये चार पांच चीजें जो चार पांच ऐसे नाम मैंने आपको बताए कि कहाँ कौन सी चीज़ लाई करती है, कहाँ कौन सी चीज़ एग्जिस्ट करती है और उसकी एक्चुअल डेफिनेशन क्या है, उसे हम लिख लेते हैं। पहले जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग, इसे कॉपी कर लें और अभी हम कनेक्टेड हैं जब तक कि हम इसको डिफाइन ना कर लें, फिर इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जाएंगे। जल्दी से इसे कॉपी कर लें। ऑलराइट स्टूडेंट, आप लोगों ने एग्जैक्टली उसे अच्छे से राइट डाउन कर लिया होगा कि Spherical Mirror क्या होता है, उसे हम किस तरह से किसी भी Spherical Mirror का यूज़ करके उसके दो पार्ट्स हम किस तरह पोर्शन में अलग-अलग कर देते हैं, कॉन्केव और, अ, कॉन्केव और कॉन्वेक्स के अंदर, ठीक है। तो अब आपको पता है एग्जैक्टली कि जो पोर्शन इनर साइड से पॉलिश्ड होता है उसे हम कॉन्वेक्स कंसिडर करते हैं। ये आपके पास कॉन्वेक्स मिरर है, ठीक है, ये आपके पास कॉन्वेक्स मिरर है और यहाँ पर अब कॉन्केव मिरर है। ये दोबारा से मैंने इसलिए ड्रॉ की बेटा, दोबारा से इसलिए ड्रॉ की एग्जैक्टली क्योंकि काफ़ी मिक्सअप हो गया था, चीज़ें बहुत ज़्यादा आ गई थी। अब थोड़ा सा साफ सुथरे अंदाज में आप देखो कि यार कॉन्वेक्स मिरर हो या कॉन्केव मिरर हो, दोनों मिरर को मिलाने से हम Spherical Mirror बनाते हैं, क्योंकि Spherical Mirror को ही बीच से कट करके ये दो चीज़ें, दो, अ, पीसेस में हम इसे डिवाइड कर लेते हैं, जिन मिरर को हम कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर का नाम देते हैं। अब यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं समझने की। एक ऐसी लॉ, एक ऐसी लाइन, एक ऐसा एक्सेस जिसे आप रेफरेंस लाइन का नाम भी दे सकते हो, यहाँ पर उसे बजाय रेफरेंस लाइन के उसे हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस वो लाइन जो सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस और पोल से पास होती है उसे हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के दरमियान का distance radius of curvature, focus से लेकर पोल तक के दरमियान का डिस्टेंस फोकल लेंथ या प्रिंसिपल फोकस कहलाता है। बाकी सारी चीजें यहां पर मैंने डिफाइन भी कर ली है। अब एक दफा उसको जरा समझ लीजिए। सेंटर ऑफ कर्वेचर सी को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? The center of the sphere of which the mirror is a part is called center of curvature, ठीक है। सेंटर ऑफ कर्वेचर उस मिरर का सेंटर होगा जिसमें से आप जो है वो कॉन्वेक्स या कॉन्केव मिरर निकालते हो, जिसे आप सी से रिप्रेजेंट करते हो। पोल हमारे पास क्या होगा? Spherical Mirror का सेंटर है, ठीक है, अ, यानी कॉन्वेक्स या कॉन्केव मिरर का सेंटर है, the middle point in any spherical mirror. Radius of curvature वो डिस्टेंस है जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर पोल तक का होगा। और इसी तरह, अ, लास्ट जो समझने वाली चीज है वो है फोकल लेंथ। फोकल लेंथ पे गौर करें, फोकस से लेकर पोल तक के दरमियान का डिस्टेंस यानी the distance between focus and the pole, ठीक है। जल्दी से इसके स्क्रीनशॉट लें और इसे अपने पास रजिस्टर पर कॉपी करें।
और चलिए उम्मीद है बेटा आप लोगों को ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गया होगा, Spherical Mirror क्या होता है, Spherical Mirror की अपनी क्या टाइप्स हैं। नेक्स्ट, uh, कनेक्टेड टॉपिक जो हमारा बनता है वो कॉन्वेक्स और कॉन्केव को हमने यहाँ थोड़ा थोड़ा सा इनिशिएट कर लिया है, पर इसको सही मायनों में डिटेल्ड में हम उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे और उसके तीन से, तीन से चार पॉइंट्स को भी हम डिस्कस करेंगे और फिर आगे इमेज फॉर्मेशन और कई चीज़ें हैं जो डिस्कस करने के लिए। ठीक है, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़।